सुबह होते ही मम्यों के टेंशन है लंच में आज क्या पैक करें और वह भी हेल्थी हो बच्चों को पसंद भी आए तो इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए आपको अगर आइडिये चाहिए तो सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ वीडियो देखने थोड़ा सा नमा और यह जवाइन इसके साथ ही काले मिश्च पाउडर जीरा और यह लाल मिश्च पाउडर अगर आपके बच्चे नहीं लेते बिल्कुल तो इसको अवाइड कर सकते हो आपको कुछ तो आइडिया हो गया होगा कि मैं इसमें क्या बनाने वाली हूं बेसन स अब हम बेसन का मिक्स करते हुए इस तरह से घोल बनाएंगे करें आप यह तो नहीं सोचने वाले कि हम इसके पकोड़े बनाने वाले हैं विल्कुल नहीं यहाँ पन मिक्स करेंगे और मिक्स करते हुए एक बेटर तयार करेंगे फटा फटा अगर किचिन में बनाना है सुबह सुबह तो ये बहुत ही अच्छा ओप्षन है इसका बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो हमें थोड़ी पतली रखनी है क्योंकि हम इससे बनाने वाले हैं चीले बेसन के चीले जो की लाइट भी होते हैं हल्दी भी होते हैं और कि इसमें बिला देंगे थोड़ा सा नमाग थोड़ी सी काली मेच और थोड़ा सा पनीन मसाला पर इस तरीक से मिक्स करते हुए आप जो फिलिंग है वो तयार कर लेंगे तो यहां बेसन की चीले के साथ आप पनीर की फिलिंग देंगे तो यह हेल्दी भी हो जाएगा और ट और इसके साथ ही हम बैटर को इस तरीक से डालेंगे ध्यान रखना तब ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए ज्यादा गरम होगा तो आपके चीले चुपक जाएंगे और फिर उठाने में दिक्कत भी होगी तूट भी जाएंगे तो इस तरीके से तरीके से मीडियम आज पे हैवी हेल्दी ही रहेगा और इसके बाद आप इसे पलट दें देखिए तीला कितना अच्छा बना है लाइट भी है पतला भी है बहुत मोटा मोटा बेसन का चीला अच्छा नहीं लगता है और वह हैवी होता है इधर भी घीर लगा देंगे दोनों तरफ और इस तरीके से क्लिप कर देंगे तूसरी साइड तो चीला बन कर हो गया है तैयार अब यहाँ पर मैंने लगाया थोड़ा सा पीजा पास्ता सॉस आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा इसको टैंगी नेस और थोड़ा सा टेस्ट देने के लिए टिकि बच्चे जनरली हरी चटनी वगएरा नहीं खाते हैं तो मैं यह लगा दिती हूँ आप चाहे तो थोड़ा सॉस भी लगा सकते हैं जो आपके बच्चे खाते हूं और उसके साथ ही मैंने यहां पर फिलिंग को डाल दिया है इसके ऊपर और इसे थोड़ा सा प्रेस करते हुए अब फ्लो ऐसे रैप कर देंगे दोनों साइट से तो यह हमारा पनीर फिलिंग वाला छीला रेडी हो गया है और अब हम इसे पैक करने के लिए तैयार है कि यहां पर मैंने उसके लिए दो चीली रखे हुए हैं और साथ ही यह मारे कुकर में जो सीटी लग रही थी उसमें उबल रहे थे छोले और इस छोलों को मैं क्या करने वाली हूं चलिए देखते हैं सबजी नहीं बनाऊंगी वाई डरिये मस वह टाइम लगता है यहां पर मैंने प्याज कटी हुई है बारिक बारिक चॉप कर लेंगे अगर आपके बच्चे प्याज मिर्ची यह सब नहीं खाते हैं तो आप सिंपली छोलों में नमक और नीबू और काली मिर्च तीन चीज मिलाकर दे सकते हैं और मेरी बेटी बड़ी है तो वह यह चीजें डालकर अच्छा लगता है टेस्ट आता है तो मैंने उसके लिए थोड़ा सा प्याज और थोड़ी सी ग्रीन चिली वह बहुत ज्यादा कड़ी नहीं है इसली डाल दिये थोड़ा सा नमक काली मिर्च और इसके साथ ही आप चाहें चाट मसाला डाल सकते हैं और मैंने नीबू भी ड तो जो भी फूट आपके घर में अबिलेबल हो आप उसे एड़ कर सकते हैं आज मेरे घर में यह पॉमेग्रेंज के सीड्स से यानि के अनार के दाने तो यह एड़ कर दिये हैं मैंने बच्चों को फूट सालड कम्प्लीट मील जब हम दे देते हैं तो बच्चों के लिए स बहुत अच्छे से इंजॉय करते हैं अपना स्कूल में लंच टाइम जो सब के लिए बहुत इंपॉर्ट होता है तो जलिए मिलते हैं फिर बाबाई